तो गईज यह देख सकते हैं आप और दफ्तर में इस तरीके से अभी है तो मैंने कुछ चीजे मंगवाएंगी पार्क वीज के स्टोर से और वह आपको दिखाते हैं अभी किया है और उनका एक्सपीडियन्स किस तरीके का होगा उनके एंबॉक्सिंग करते हैं और चलते हैं इंबॉक्सिंग की तरफ यह मैंने पहले तो मंगए थे इनको मैंने खर पहले खोल लिया था यह थे लब लग रहे हैं कपड़े हमारे पास ठीक है जो फ्लीन करने जिए और इसके साथ जो मैंने एक में चीज मंगवाएंगा यह न वह तो यह जी मैंने अन्बॉक्सिंग करने के जिए इसको ज़्द ज़्द ने पाल दिया है और यह आप देख सकते हैं कि यह बाहर भी आगया है अभी दिखाता हूँ आप कोई बॉटल है किस तरह की और अगर इसको हमानू करते हैं और यह ने पास तो यह खुर गया है बहुत ही ज़्द चाहन से और जी यह हमारे पास से स्केंटर दी गई यह है अब देख सकते हैं तेके स्प्राइब करने के लिए और इस कामड़ देख यहाँ पर और जो दूसरी हमारे पास चीज़े वो क्या है वो है यह बाटल और यह आ गया है आपको नजर आ रही होगी मैं अभी बलके बाहर भी निकालता हूँ इसको तो गैस यह देख सकते हैं पौरी दफ्तर में इस तरीके से अभी हमने कर दिये अन्बॉक्सिंग पाक वील्स की प्रोड़क्ट है अभी हम करेंगे जब इसको यूस तो फिर मैं आपको बताऊंगा कि यह कैसी इसने मेरी गा प्रोड़क्ट जो पाक वील्स समंगाई थी यह आप देख सकते हैं और यह किसलिए है यह करती है आपके इंटिरियर को प्रोटेक्ट है तो यह दिखाता हूं आपको कि इसको कैसा रिजलिट आता है जल्दी से हम जलते हैं अपनी गाड़ी के इंटिरियर पर क्यूंकि गा पहले मैं यह करने वाला हूं कि इसको इंटिरियर को साफ करूंगा एक साफ कपड़े से ताकि जो मट्टी इस पर चिपकी है वो सारी मट्टी हट जाए और फिर मैं इसके उपर यह स्प्रे करूंगा तो गईज यह आप देख सकते हैं इन्होंने ना बड़े मतलब पूरा इसको इसको साफ देहे पूरे पकेस के साथ इसके उपर ये फाल्ग ससाथ दियाए यह कि यह ड़त हिए अळीं मैं अभी इसको अलक 68 को ऑदो ऊस्वने क्लीन और वह एंसको किया यह पके इंटीरियर को जो है वो एक फूर्श लुक देगी ठेकर अगर आप्नेवात इसको क कर दिया तो आप यह देख सकते हैं अब यह थोड़ा सा गलौसी हुआ चमक रहा है अच्छा अब है अगर मैं इसको स्मेल बढ़ी अच्छी है और अब यह अगर मैं इसको थोड़ा थोड़ा यहां पर स्प्रेइ कर देता हूं और यह देखें आपने दर्वाजों के उब पर कि यह वे सको भी कि अधिये तो यह वालत हैं इसके साथ यह अभी इसके अच्छे तरीकी से विए फाए और एखी तरीकी से वह रहा है और खीडिक बहुत अच्छे तरीके से वो रहा है तो यह एक प्रोड़क्ट है जिसका मैं आपको प्रिव्यू दे रहा हूँ और अभी मैं ज़र पूरा क्लीन कर लूँ फिर आपको उसका भी एक दिखाता हूँ कि यह कैसी लग रही है साफ होने के बाद तो भाईयों आपको नजर आ रहा होगा ठीक है कि गाड़ी के अंदर एक शाइन आ गई है इंठीर के ओपर तो पुराना इंठीर है मेरी गाड़ी का वो इस प्रोड़क्ट से हो गया शाइनी शाइनी सा और बड़े मज़िदार सी स्मेल भी आरी अच्छी सी अभी हम इसके सा करने का सोचने तो फॉरंग कीज़े और हम लोगी सोचते रह जाते हैं कि गाड़ी के ओपर खर्चा करेंगे तो मतलब कही प्रोड़क्ट बहुत जादा महंगी नहीं हो यह सब चीजी नहीं हो 1100 रुपेगी अगर आपको प्रोड़क्ट घर के ओपर डिलिवर हो के मिल रह प्रोड़क्ट है आप अपनी गाड़ी के इंटेलिया का ख्याल रखें और यह कोई पेड़ वीडियो नहीं है कि मैं जब तक कि इसी चीज़ को खुद इस्तमाल नहीं करता मैं उसके बारे मैं कोई बात नहीं करता तो मैंने इसको खुद यूज किया है इसलिए मैं आपको आपको वीडियो पसंद आईगी चानल को लाइक करना सब्स्राइब करना बिल्किन मत भूलिएगा अलब आखसान का में असर है